Hello everyone, welcome to Testbook SuperCoaching for Bank Exam. So दोस्तों, हमारी एक सीरीज चल रही है जहां पे हम अलग-अलग मिनिस्ट्रीज के डिपार्टमेंट्स के पोर्टल्स के ऊपर बात करते हैं जो एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे बहुत सारी एग्जाम्स के अंदर करंट अफेयर्स के, अ, क्वेश्चंस या फिर इवन स्टैटिक के एंगल में कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पोर्टल्स को लेके या उस पोर्टल्स के क्रिएशन का ईयर या फिर उनके लॉन्ग फॉर्म्स को लेके। So will talk about those portals और आज हम डिस्कस करेंगे Ministry of Agriculture and Farmer Welfare. Narendra Singh Tomar sir फिलहाल हमारे देश के मिनिस्टर है इस मिनिस्ट्री के, तो उनके मिनिस्ट्री के अंदर कौन से इंपॉर्टेंट पोर्टल्स आते हैं उनके ऊपर, अ, आज इस सेशन में आपके साथ बात होगी। दोस्तों उसके पहले ईयरली टेस्टबुक पास जो है हमारा 269 के अंदर आपके, आपके लिए अवेलेबल है। यहाँ पे पुष्पक पास ये कोड आप यूज कर सकते हो टू अवेल दिस ऑफर। इसके अलावा this is a Telegram channel जहां से आपको आने वाले टाइम पे सेशंस की जानकारी प्लस नोट्स भी अवेलेबल रहेंगे। दोस्तों इसके अलावा अगर आपको हमारे साथ <coughs> बैचेस ज्वाइन करनी होगी, आ, जहां पे आपको live sessions, recorded videos, practice test, mock test और स्टडी नोट्स अवेलेबल हो जाएंगे, तो उसके लिए प्रिपरेशन की उड़ान एक ऑफर चल रही है जहां पे बैंक एग्जाम subscription एक साल का केवल 809 के अंदर आपको अवेलेबल हो जाएगा। यहां पे एनरोल करने के लिए you can use this code, आप एक कोड यूज कर सकते हो, तो code is PUSHPAK। Same उसी कोड का यूज करके आप EPFO SSA या फिर बाकी भी एग्जाम्स के लिए अपीयर कर सकते हैं या उनके बैचेस में ज्वाइन कर सकते हैं। Uh, यस, तो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। Will talk about the portals for agriculture as well as animal husbandry department. चलो ध्यान दीजिएगा, Ministry of Agriculture and Farmer Welfare. अब एक बात बताना चाहता हूं, मैंने अभी एनिमल हस्बेंड्री का वर्ड यूज किया, उसकी अलग से मिनिस्ट्री है, पर फिर भी कुछ ऐसी वेबसाइट्स है, कुछ ऐसे पोर्टल्स है जो फार्मर और एनिमल हस्बेंड्री दोनों के लिए साथ में क्रिएट किया गया, उनका भी नाम हम यहाँ पे देखने वाले हैं। बट सबसे पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट पोर्टल एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री का जिसका नाम है ई नाम। नाम stands for National Agriculture Market, E stands for electronic. So electronic National Agriculture Market 2016 में इसे क्रिएट किया गया था। इस ई नाम का पर्पस जैसे हमारे पास एपीएमसीज होती है, मंडीज होती है, हर एरिया में अलग-अलग मंडीज होती है, दाम अलग चलते हैं, तो सब चीज को सेंट्रलाइज करने के लिए, तो फार्मर के लिए यूनिफॉर्म प्राइसिंग और इंडिया के किसी भी फार्मर को किसी भी मंडी में, किसी भी मार्केट में अगर अपने सामान को बेचना होगा तो ई नाम ये electronic platform pan India, all over the India commodities को, एग्रीकल्चर कमोडिटीज को सेल और परचेस करने के लिए हेल्प करेगा। ये <clears throat> completely funded by central government है। सो ई नाम में स्टेट गवर्नमेंट को इन्वॉल्व करते हैं, पर पूरा का पूरा फंडिंग, पूरा मैनेजमेंट ये सेंट्रल गवर्नमेंट देखती है, तो यहां ध्यान रखिएगा।
इंप्लीमेंटिंग एजेंसीज यहाँ पे small farmers agri business consortium है, नॉर्मली मंडीज उन्हीं के हाथ में आता है और पर्पज यही है कि रियल टाइम प्राइस डिस्कवरी हो सके, पूरे देश में यूनिफॉर्म प्राइसिंग और फार्मर के लिए अपने प्रोडक्ट को सही दाम में बेचने के लिए एक सही प्लेटफॉर्म मिल सके, इसीलिए ये ई नाम प्लेटफॉर्म को क्रिएट किया गया। नाउ ई पशु हट, मैंने कहा था कि एग्रीकल्चर के साथ एनिमल हस्बेंड्री की भी बात होगी। अब ई पशु हट एनिमल हस्बेंड्री है पर एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री की मदद से इसे क्रिएट किया गया। यूएस फार्मर्स ये एनिमल्स को भी रखते हैं, तो मिल्चिंग एनिमल्स स्पेशली उनके जर्मोप्लाज्म के लिए इसे क्रिएट किया गया। तो देखिए, connect the breeders and farmers regarding availability of the bovine germplasm. Exactly क्या है, जैसे सीमेन है, एम्ब्रियोज है, लाइव एनिमल्स है। सो जो मिल्चिंग एनिमल्स है उनकी इंफॉर्मेशन के लिए एक पोर्टल है जो ब्रीडिंग करते हैं एनिमल्स का, और फार्मर्स को अगर ऐसे एनिमल्स खरीदने चाहिए सो डायरेक्ट कम्युनिकेशन के लिए ई पशु हट इसे क्रिएट किया गया है। तो selling and purchasing of the breeding stock सही तरीके से हो सके, क्वालिटी डिजीज फ्री एनिमल्स भी होते हैं because uh, आप आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन किया जाता है, आर्टिफिशियल तरीके से हाइब्रिड हाइब्रिड एनिमल्स प्रोड्यूस करने की प्रोसेस की जाती है। तो उन सारे चीजों के लिए ये ई पशु पोर्टल काफी मददगार साबित हुआ है। इसकी भी शुरुआत 2016 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा की गई। नाउ इंश्योर पोर्टल, अब इंश्योर पोर्टल का फुल फॉर्म है electronic submission of returns. Electronic submission of returns means यहां पे एग्जैक्टली किस चीज की बात हो रही है, अब ध्यान दीजिएगा। यहां पे डिस्कशन हो रहा है कि जो सब्सिडीज प्रोवाइड की जाती है, सब्सिडीज फॉर एग्जांपल जैसे नाबार्ड इसको ऑपरेट करता है डिपार्टमेंट ऑफ एनिमल हस्बेंड्री के साथ dairy and fisheries. So NABARD means agriculture minister का भी इन्वॉल्वमेंट आ ही गया, बट डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट नहीं है, नाबार्ड की मदद से काम हो रहा है, बट डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट यहाँ पे एनिमल हस्बेंड्री मिनिस्ट्री का है। अब देखिए बहुत सारे जगहों पे पोल्ट्री के लिए या फिर पिग्स फार्मिंग के लिए, बाकी भी चीजों के लिए कुछ सब्सिडी प्रोवाइड की जाती है। वो सब्सिडी बेनिफिट बेनिफिशियरी के डायरेक्टली अकाउंट में चली जाए, इसके लिए इलेक्ट्रॉनिक सबमिशन ऑफ रिटर्न्स ये कॉन्सेप्ट लॉन्च किया गया है। तो जिस बेसिस पे आपको सब्सिडी मिल रही है, जिस बेसिस पे आपको बेनिफिट मिल रहा है, जिस बेसिस पे आपको कुछ फंड मिल रहा है, तो वही। अब यहाँ पे रिटर्न्स ये वर्ड क्यों यूज किया गया? कभी क्या क्या होता है, सपोज फॉर एग्जाम्पल मेरा पोल्ट्री है, मुझे सब्सिडी तो मिल रही है, but I spend the money, then I will मैं अपना पूरा जो uh, जो बिल्स थे या जो भी डॉक्यूमेंटेशन था वो यहाँ पे सबमिट कर दूंगा, फिर जितना मेरा पैसा बनता है वो पैसा मुझे गवर्नमेंट प्रोवाइड कर देगी, बेनिफिट प्रोवाइड कर देगी। या सपोज मुझे पहले ही सब्सिडी मिल गई पर डॉक्यूमेंट्स तो सबमिट करने पड़ेंगे, उसकी तो इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी, तो इसीलिए यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक सबमिशन ऑफ रिटर्न्स ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे मेंशन किया गया, वेरी इंपॉर्टेंट। पर यहाँ पे एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री का डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट तो नहीं है, इनडायरेक्टली है पर यहाँ पे NABARD and animal husbandry ministry बड़ा रोल प्ले करती है। ना फार्मर्स पोर्टल, ये तो बड़ा सिंपल है, it's a one stop shop for meeting the information needs related to the agriculture, animal husbandry, fisheries. तो सभी के लिए it's not only about the agriculture, यहाँ पे बाकी भी सारी चीजें, वन स्टॉप सॉल्यूशन हम कह सकते हैं, वन स्टॉप शॉप। सो जो भी इंफॉर्मेशन सर्विसेज या जो भी चीजें चाहिए वो सारी एक ही जगह पे अवेलेबल हो जाएगी, चाहे फर्टिलाइजर्स हो, सीड्स हो, एनिमल हस्बेंड्री के लिए अगर कोई आपको चीजें चाहिए, फिशरीज के लिए कोई अगर आपको कंपोनेंट चाहिए, सर्विसेज की इंफॉर्मेशन चाहिए, तो everything will be at the one place called as a farmers portal created by the various departments of government of India. Then M Kisan, M stands for mobile. Okay, mobile telephony to reach out the farmers and also address the concern and queries. 2013 में ये पुराना कंसेप्ट है, पुराना पोर्टल है जो आज भी वर्क कर रहा है। तो farmer can just give a miss call and they will get the the call, they can talk, they can ask about their queries, they can get the information of different services, different योजनाज। अगर कुछ क्लाइमेटिक कंडीशंस में चेंजेस होते हैं उसकी भी इंफॉर्मेशन मोबाइल के थ्रू दी जाएगी। इवन मैसेजिंग सिस्टम भी यहाँ पे होती है। सपोज कोई साइक्लोन वाला सिनारियो, कभी अगर बारिश विदाउट एनी स्पेसिफिक सिनारियो में अगर बारिश आ जाती है तो वो भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे प्रोवाइड हो जाएगी। सो एसएमएस सर्विसेज भी है, सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट दोनों यहाँ पे रोल प्ले करता है। देन किसान सुविधा, अब देखिए यहाँ पे किसान सुविधा five critical parameters, weather, input dealers, market price, plant protections and the export advisories. तो इन पांच चीजों की इंफॉर्मेशन फार्मर को प्रोवाइड करने के लिए किसान सुविधा की शुरुआत की गई। 2016 में इसे भी लॉन्च किया गया। ध्यान दीजिए पांच चीजें कौन सी है, weather, input dealers, market price. Input dealers का मतलब है सीड्स या फर्टिलाइजर अगर आपको चाहिए तो इनपुट ना, एग्रीकल्चर के इनपुट के लिए जो चीजें आपको चाहिए उनके डीलर्स की इंफॉर्मेशन, प्राइसिंग, देन मार्केट में क्या प्राइस चल रहा है जिन चीजों को आपको सेल करना है, देन प्लांट प्रोटेक्शन के लिए आप क्या कर सकते हो, एंड एक्सपर्ट, एक्सपर्ट्स एडवाइजरीज, जो एक्सपर्ट्स है वो आपको एडवाइस करेंगे अलग-अलग चीजों पे। तो इन पांच चीजों को ध्यान, ध्यान में रखते हुए इसे क्रिएट किया गया। अब देखिए इन पांच चीजों के भरोसे क्या-क्या सर्विसेज और इंफॉर्मेशन मिलती है। So weather forecast, extreme weather, weather alert, market price of commodities, इसके अलावा डीलर्स, जैसे मैंने कहा था आपको ये इंफॉर्मेशन है। Plant protection for 12 major crops क्या करना चाहिए, agro advisory, soil health card, soil testing, cold storage, wet labs, crop insurance, government schemes, so all this thing. और सबसे बड़ी बात, ये जो पोर्टल है सात भाषाओं में क्रिएट किया गया है, हिंदी, इंग्लिश, तमिल, गुजराती, ओरिया, पंजाबी, मराठी, बेंगा, बंग, बांग्ला एंड तेलुगु। सो इन सात भाषाओं में ये पोर्टल काम करता है। Now Pusa Krishi mobile app, Pusa is a Indian agriculture research institute. यहाँ पे पूसा का एग्रीकल्चर कॉलेज बड़ा फेमस है, तो उनका खुद का अपना एक मोबाइल ऐप है जिसके थ्रू वो अपने रिसर्च, अपनी इंफॉर्मेशन फार्मर तक पहुंचा सकते हैं। ये हिंदी और इंग्लिश दो भाषाओं में अवेलेबल है। 2016 में इसे क्रिएट किया गया। गवर्नमेंट का इंस्टीट्यूट है इसलिए हम इसके बारे में पढ़ रहे हैं, पर ये एक specific institute oriented mobile app है।
So that's all from my side for the day, uh, for this, uh, particular, uh, agriculture and agriculture related जितने भी अलाइड है उनके कुछ पोर्टल्स की इंफॉर्मेशन आपके सामने। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में जहां पे और बाकी मिनिस्ट्रीज के पोर्टल्स के ऊपर हमारी बातचीत होगी आपके साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, safe रहिए, सुरक्षित रहिए और पढ़ते रहिएगा। बाय दोस्तों।